Hello everyone, Ram net jrf channel में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम सोल्व करेंगे जो टीजीटी का पेपर हुआ है, आज हम उसको सोल्व करेंगे। और ये हमारा डी बुकलेट है, तो जिनका भी ये डी बुकलेट है वो अपने आंसर मिलाते जाएं और जिनका नहीं है उनके आगे पीछे मिलेंगे तो वो भी अपने मिलाते जाएं। तो फ्रेंड्स, जिसने भी टीजीटी परीक्षा का पेपर दिया है वो अपने उनके कितने क्वेश्चन सही हुए आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और जिन्होंने पेपर नहीं दिया है वो भी इस पेपर को देख लें, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि टीजीटी का पेपर कैसा आता है और इसी के अकॉर्डिंग आप पीजीटी की भी तैयारी कर सकते हो। तो आइए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है और यहाँ पर आपको ऑथेंटिक answer key मिलेगी। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? ए शौरसैनी से, बी मागधी से, सी अर्धमागधी से और डी व्राचड से। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा ए शौरसैनी अपभ्रंश से। अगला क्वेश्चन है, एक ही कथानायक चेतन उपेंद्रनाथ के कई उपन्यासों का केंद्रीय पात्र है, उनके किन उपन्यास का नायक चेतन नहीं है? ए गिरती दीवारें, बी शहर में घूमता आईना, सी गरम राख और डी एक नन्ही कंदील। तो इन तीनों का तो चेतन नायक है, लेकिन गरम राख का नहीं है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा सी गरम राख। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रसन्न पद नव्यार्थ युक्त युद्ध बोध विद्यानी स्फुरंती सत कवे कवेर बुद्धि प्रतिभा सर्वतोमुखी, उक्त कथन किसका है? तो ए मम्मट, बी वाग्भट, सी रुद्रट और डी विश्वनाथ। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी वाग्भट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिवराज भूषण में कितने अलंकारों का निरूपण हुआ है? ए पंद्रह, बी इक्यावन, सी निन्यानवे और डी एक सौ पाँच। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी एक सौ पाँच। तो फ्रेंड्स, सभी स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि टफ पेपर आया था, तो आप सब ये एक सौ पच्चीस क्वेश्चन देखकर आप बताना कि पेपर टफ आया था, इजी आया था या मॉडरेट था, तो आप मुझे ज़रूर बताना। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सात्विक अनुभाव नहीं है? ए रोमांच, बी कंप, सी विषाद और डी प्रलय। तो सात्विक भाव नहीं है, तो ये तीनों ही सात्विक भाव हैं, भाव हैं, अनुभाव हैं, लेकिन विषाद नहीं है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा सी विषाद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छठा, वीणा पाणी में समास है। ए कर्मधारय, बी तत्पुरुष, सी बहुव्रीहि और डी द्विगु। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा वीणा पाणी में बहुव्रीहि समास है, तो राइट ऑप्शन होगा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नमः शब्द के योग में विभक्ति होती है। ए प्रथमा, बी द्वितीया, सी तृतीया और डी चतुर्थी। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी चतुर्थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। जिस समस्त पद में पूर्व या उत्तर पद की बजाय किसी अन्य अर्थ की प्रधानता होती है उसमें होता है ए बहुव्रीहि समास, बी तत्पुरुष समास, सी अव्ययीभाव समास और डी द्वंद्व समास। तो इसका हमारा आठवें का राइट ऑप्शन होगा ए बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नदी नदी कोस भर टेढ़ी है का संस्कृत अनुवाद होगा ए नदी क्रोशेण कुटिला, बी नदी क्रोसाय कुटिला, सी नदी क्रोसम कुटिला और डी नदी क्रोसात कुटिला। तो इसका हमारा नाइन का राइट ऑप्शन होगा सी नदी क्रोशाम कुटिला। अगला क्वेश्चन देखते हैं। खुली आंखों का सपना यात्रावृत्त के लेखक हैं। ए मरुधर मृदुल, बी हरिसुमन बिष्ट, सी सतीश आलोक और डी वल्लभ डोभाल। तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए मरुधर मृदुल। खुली आंखों का सपना इनका यात्रा वृत्तांत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में महाकाव्य के लक्षणों के विषय में एक कथन असत्य है। ए इनमें सभी नाटक संधियां होती हैं, बी इनमें सभी रस प्रधान रस के रूप में होते हैं, सी यह सर्गों में विभक्त होता है और डी इसके आरंभ में देवादि का नमस्कार, आशीर्वाद तथा वस्तु निर्देश होता है। तो ये तीनों ही हमारे राइट ऑप्शन है, लेकिन ये हमारा राइट नहीं है और पूछा क्या गया है असत्य, तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वध सतल के वध सतल से छलांग किस लेखक की कहानी है? A Rishikesh Sulabh, B Pradeep Jaiswal, C Satyaketu Vidyalankar और डी डॉक्टर धर्मवीर। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा ए ऋषिकेश सुलभ। अगला क्वेश्चन देखते हैं। युष्मद शब्द के चतुर्थी विभक्ति एक वचन के रूप है। ए तुब तुभ्यम तथा तव, बी तुभ्यम तथा ते, सी तुभ्यम तथा तो और डी तव्या तथा तवाम। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी तुभ्यम तथा ते। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सभी स्वर होते हैं। ए दीर्घ, बी अघोष, सी महाप्राण और डी अल्पप्राण। तो सभी स्वर होते हैं, दीर्घ भी नहीं होते, अघोष भी नहीं होते, महाप्राण भी नहीं होते और इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा डी अल्पप्राण। अगला है, पद्मावत का बंगला अनुवाद किसने किया? ए मगन ठाकुर, बी आला आलो उजाला, सी नसरुद्दीन हुसैन और डी शुजाउद्दौला। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी ओला उजाला ने पद्मावत का बांग्ला अनुवाद किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से सुमेलित नहीं है। ए प्रभा खेतान अब अपने चेहरे, बी नासिरा शर्मा ठीकरे की मंगनी और सी सूर्यबाला अग्निपंखी और डी है मृदुला गर्ग एक जमीन अपनी। तो फ्रेंड्स इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी मृदुला गर्ग एक जमीन अपनी। ये सुमेलित नहीं है। एक जमीन अपनी चित्रा मुदगल की रचना है, ये मृदुला गर्ग की नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी के विकास के संबंध में निम्नलिखित कथनों में एक असत्य है। ए हिंदी का विकास संयोगात्मक भाषा के रूप में हुआ है। बी हिंदी का विकास लगभग एक हजार ईस्वी से माना जाता है। सी हिंदी अपभ्रंश के बाद की भाषा है और हिंदी एक वियोगात्मक भाषा है। और इसमें पूछा क्या गया है असत्य, तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा हिंदी का विकास संयोगात्मक भाषा के रूप में हुआ है, नहीं ये वियोगात्मक भाषा के रूप में हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लिपि के विकास का क्रमिक सोपान है। ए सूत्रलिपि, चित्रलिपि, प्रतीकात्मक लिपि और भावमूलक लिपि। बी भावमूलक लिपि, चित्र सूत्रलिपि, चित्रलिपि, प्रतीकात्मक लिपि और सी चित्रलिपि, सूत्रलिपि, प्रतीकात्मक लिपि और भावमूलक लिपि। अगला है डू डी सूत्रलिपि, भावमूलक लिपि, चित्रलिपि और प्रतीकात्मक लिपि। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा सी। पहले चित्रलिपि आएगा, फिर सूत्रलिपि, फिर प्रतीकात्मक लिपि, उसके बाद भावमूलक लिपि। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कृतियों में उनके प्रकाशन वर्ष के अनुसार आरोही क्रम में व्यक्त करने वाली श्रेणी है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी भारत भारती आएगा उन्नीस सौ बारह और साकेत जो ये साकेत है इसका होगा हमारा इकतीस और यशोधरा का होगा हमारा तैतीस और जय भारत का होगा बावन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीसवां, वे दिन वे लोग शीर्षक संस्मरणात्मक रचना के लेखक हैं। A Nirmal Verma, B Shivpujan Sahay, C Ramvilas Sharma और डी रघुवीर सहाय। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा बी शिवपूजन सहाय का है वे दिन वे लोग। अगला क्वेश्चन है, कलचुरी राजवंश की सात नायिकाओं के नक्शिका वर्णन से संबंधित ग्रंथ है। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी राहुल वेल।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, गोस्वामी विठलनाथ द्वारा अष्टछाप की स्थापना का वर्ष है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी पंद्रह सौ पैंसठ। अगला है, सूरदास का प्रेम पक्ष लोक से न्यारा है, यह कथन किस विद्वान का है? तो ट्वेंटी थ्री का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए रामचंद्र शुक्ल। अगला क्वेश्चन है, गुरु नानक देव की माता का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर होगा डी तृप्ता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विधा की दृष्टि से अन्य तीन भिन्न है, ए मुर्दैया, बी मणिकर्णिका, सी कितनी धूप कितनी बार और डी वटवृक्ष की छाया में। तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी वटवृक्ष की छाया में, ये अलग है। अगला है, अंतड़ियों में बल पड़ना मुहावरे का अर्थ है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी हंसते हंसते पेट में पीड़ा हो जाना। अगला है, निम्नलिखित में तद्भव शब्द नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए राजा। अगला है, कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम में कितने प्रकार के छंदों का प्रयोग किया है? तो अट्ठाईस का हमारा राइट ऑप्शन होगा डी चौबीस। अगला है, गणनावाचक शब्द अयुतम किसके लिए प्रयुक्त होता है? ए दस लाख, एक लाख पाँच हजार और डी दस हजार। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी डी दस हजार। अगला क्वेश्चन है, कबीर और तुलसी भाषा में एक मिशन के तहत लिख रहे थे, यह कथन किसका है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी बच्चन सिंह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आचार्य भरतमुनि ने नाटक में अभिनय को किस वेद से लिया है? तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा सी यजुर्वेद। अगला बत्तीसवां क्वेश्चन देखते हैं, भाषा योग वशिष्ठ का रचना काल है, तो इसका रचना काल है, इसका राइट ऑप्शन होगा बी सत्रह सौ इकतालीस। अगला क्वेश्चन है तैतीसवां, ज्ञानचंद्र जैनकृत कथा शेष शीर्षक जीवनी किससे संबंधित है? तो तैतीसवें का हमारा राइट ऑप्शन होगा बी अमृतलाल नागर। अगला क्वेश्चन है, अखिल भुवन चर अचर जग हरिमुख में लखी मातु चकित भई गद गद वचन विकसित द्रग पुलकातु निम्नलिखित में से निहित रस है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए अद्भुत। अगला क्वेश्चन देखते हैं, झोपड़ी से राजभवन किस साहित्यकार की आत्मकथा है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी माता प्रसाद। अगला क्वेश्चन है, न धर्मवृद्धेषु व्यय समीक्षते यह सूक्ति किस कवि की है? तो छत्तीसवें का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए कालिदास।
अगला क्वेश्चन देखते हैं सैंतीसवां, संत काव्य परंपरा का कौन सा कवि अपनी विद्वता सर्वाधिक शिक्षित होने के कारण प्रसिद्ध है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी सुंदरदास। अगला है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना हिंदी भाषा का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो थर्टी एट का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी अठारह सौ पिचासी। अगला क्वेश्चन है, a dictionary of English and Hindustani के लेखक कौन है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी जॉर्ज गिलक्राइस्ट। चालीसवां क्वेश्चन देखते हैं, तुम्हें सौंपता हूँ किसकी काव्य रचना है? तो चालीसवें का हमारा राइट ऑप्शन होगा डी त्रिलोचन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पार्श्वनाथ चरित के लेखक हैं? तो फोर्टी वन का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए वीरनंदी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्रक्ष्यति शब्द दर्श धातु के किस लकार वचन एवं पुरुष का रूप है? तो फोर्टी टू का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। अगला क्वेश्चन है, निबंध वह गद्य रचना है जिसमें लेखक किसी भी विषय पर स्वच्छंदता पूर्वक परंतु एक विशेष सौष्ठव, संहिति और व्यक्तिकता के साथ अपने भाव विचारों और अनुभव को व्यक्त करता है। तो यह परिभाषा किसकी है? तो फोर्टी थ्री का हमारा राइट ऑप्शन होगा बी भगीरथ मिश्र की। अगला क्वेश्चन है, शयन में संधि है। तो फोर्टी फोर का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए अयादि। अगला है फोर्टी फाइव, संस्कृत के किस कवि ने अपने पदवाक्य ब्राह्मण प्रमाणज्ञ विशेषण का प्रयोग किया है? तो फोर्टी फाइव का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी भवभूति। अगला क्वेश्चन है, पार्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो फोर्टी सिक्स का हमारा राइट ऑप्शन होगा डी शिवानी। ये पार्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी सेवन, जहाँ वक्रता सर्प के चाल में थी, प्रजा में नहीं थी, न भूपाल में थी, उपयुक्त पंक्तियाँ किस अलंकार की हैं? तो फोर्टी सेवन का हमारा राइट ऑप्शन होगा बी परिसंख्या। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से रचना और रचनाकारों के असंगत युग्म चयन कीजिए। तो इसका हमारा फोर्टी एट का राइट ऑप्शन होगा डी लोग भूल गए, शमशेर बहादुर सिंह का नहीं, ये रघुवीर सहाय का है। अगला क्वेश्चन है, अविदाशिला का उस पर था गुरु भार, तिल तिल काट रही थी दृग जलधार, प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है?
तो 49 का हमारा राइट ऑप्शन होगा बी बर्वे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी अभियांत्रिक। अगला क्वेश्चन है, संस्कृत के किस ग्रंथ का आरंभ श्री शब्द से तथा समापन लक्ष्मी शब्द से हुआ है? तो 51 का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी किरातार्जुनीयम। अगला क्वेश्चन देखते हैं 52, विलोम की दृष्टि से असंगत युग्म है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा अजय। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक ओष्ठव ध्वनि नहीं है, तो 53 का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी ध। अगला क्वेश्चन है, अर्थ निर्दिष्ट करने से करने की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग अन्य तीन से भिन्न है? तो 54 का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी परी। अगला क्वेश्चन है, हम तो भक्ति मुक्ति में आया, गुरु प्रसाद राम गुण गाया, पंक्ति किस ग्रंथ से ली गई है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा सी कबीर की परिचय से। अगला क्वेश्चन है, तुलसीदास ने अपने कौन सी रचना अपनी शारीरिक पीड़ा के निवारणार्थ की थी? तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी हनुमान बाहुक। अगला क्वेश्चन है, प्रेम से प्रेम कहानी से उठने वाले सामाजिक अवरोधों की पृष्ठभूमि पर लिखा गया उपन्यास है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा ए नीली नीलू नीलिमा नीलोफर भीष्म साहनी का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग नहीं है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी सेतु। अगला क्वेश्चन है, उनकी आलोचना की प्रमुख विशेषता है कि उनकी अनाविल दृष्टि, निर्मल विवेचन, यह कथन किस आलोचक के प्रति है? तो 59 का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए रामचंद्र शुक्ल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संस्कृत के प्रथम नाटककार हैं। 60 का हमारा राइट ऑप्शन होगा डी भास। अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली का अन्य क्या नाम है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी कोरवी। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी मध्वाचार्य। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्रुत विलंबित छंद का लक्षण है कि प्रत्येक चरण में, तो इसका हमारा इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा डी। इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा डी एक नगण दो भगण तथा एक रगण के क्रम में बारह वर्ण। अगला क्वेश्चन है 64, टीकाकार मल्लीनाथ ने कालिदास कृत कुमार संभव के कितने सर्गों पर संजीवनी लिखी है? तो 64 का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी आठ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास पहले किस ग्रंथ की भूमिका में छपा था? तो सिक्सटी फाइव का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए हिंदी शब्द सागर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदवी शब्द का प्रथम प्रयोग किस इतिहासकार ने किया है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी इब्न बतूता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जहाँ राधा आनंद उदित निशि बासर आनंद तहाँ कहाँ अरविंद है, कहो बापुरो चंद पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी दीपक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपन्यास रहस्य शीर्षक से किसका निबंध संग्रह है? इसका हमारा सिक्सटी एट का राइट ऑप्शन होगा महावीर प्रसाद द्विवेदी का ए। अगला क्वेश्चन है, किंतु उस दिन यह सिद्ध हुआ जब कोई मनुष्य अनासक्त होकर चुनौती देता है इतिहास को, उस दिनों के नक्षत्रों की दिशा बदल जाती है। इन पंक्तियों के सर्जेता तथा कृति का नाम बताइए। तो सिक्सटी नाइन का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए अंधायुग धर्मवीर भारती। अगला क्वेश्चन है, लकार और उसके कालवाचक अर्थ का कौन सा युग्म सही नहीं है? तो सेवेंटी का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए लोट लकार संभाव्य काल। अगला क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी वन, पौन माया करी घूंघट टारे दया करी दामिनी दीप दिखावे, काव्य पंक्ति किसकी है? ए नेही नागरीदास, बी पद्माकर, सी देव और डी गवाल। तो सेवेंटी वन का हमारा राइट ऑप्शन होगा ए नेही नागरीदास की। अगला क्वेश्चन है, हिमाद्री तुंग सुरंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समूह उज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती, प्रस्तुत पंक्तियों में काव्य का कौन सा गुण है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा बी ओज गुण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है, यह काव्य लक्षण किसने प्रस्तुत किया है? तो सेवेंटी थ्री का हमारा राइट ऑप्शन होगा सी महावीर प्रसाद द्विवेदी। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष महाप्राण है? तो सेवेंटी फोर का हमारा राइट ऑप्शन होगा डी है। अगला क्वेश्चन है, विद्या की दृष्टि विधा की दृष्टि से सुमेलित युग्म नहीं है। तो सेवेंटी फाइव का हमारा राइट ऑप्शन होगा डी शांति निकेतन के शिवालिक यात्रावर्त। अगला है, निर्भय भीम व्यायोग के लेखक हैं। सेवेंटी सिक्स का हमारा राइट ऑप्शन होगा डी राम।